हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हमारी आज की कहानी का नाम है जिम्मेदार। अरे रुचि बेटा, जरा एक गिलास पानी दे दो, दवा खानी है, घुटनों में बहुत दर्द हो रहा है। रुचि की दादी ने आवाज़ लगाते हुए कहा, माँ जी अगर आपको कुछ चाहिए तो मुझे बोला करो, आपको पता है ना कि रुचि के एग्जाम्स आने वाले हैं, अभी वो नहीं उठेगी। रुचि की माँ उर्मिला ने जोर से चिल्लाते हुए कहा, बहू ऐसा नहीं है कि अगर ये थोड़ा बहुत काम कर देगी तो परीक्षा में इसके नंबर कम आएंगे। मैं अपने बच्चों से घर के कोई काम नहीं कराऊंगी, इनकी अभी पढ़ने की उम्र है, काम करने की नहीं। मंदाकिनी जी को पता था कि उर्मिला से उलझने का कोई फायदा नहीं। उसने जो अपने मन में एक धारणा बना ली वो बना ली, किसी की सुनेगी नहीं। उर्मिला के दो बच्चे थे, बेटी रुचि और बेटा काव्यांश। बच्चे हैं तो गलती करेंगे ही, लेकिन उर्मिला अपने बच्चों की हर गलती पर पर्दा डाल देती। यही नहीं, बच्चे के सामने ही बड़ों से उलझ जाती। नतीजा यह हुआ कि उसके बच्चे दिनों दिन बदतमीज होते जा रहे थे, किसी बड़ों की बात नहीं सुनते। मंदाकिनी जी ये सब देखकर दुखी होती। वह कितनी बार उर्मिला को समझाती कि भगवान कृष्ण ने भी गीता में कहा है कि बच्चों से प्रेम करें, मोह नहीं, यही मोह विनाश का कारण बनता है। लेकिन उर्मिला को उल्टा समझ आता, उसे लगता कि उसके बच्चों से कोई प्रेम नहीं करता, सब जलते हैं। धीरे धीरे सबने बोलना ही छोड़ दिया। एक दिन उर्मिला फोन पर अपनी माँ से बात कर रही थी। आवाज़ सुनकर मंदाकिनी जी के कदम दरवाजे पर ठिठक गए। क्या बताऊं मम्मी, बच्चों की पढ़ाई एकदम नहीं हो पा रही है। सारा दिन काम करती रहती हूँ, मेरे बच्चों से भी काम कराया जाता है। अगर रुचि के नंबर कम आए ना तो इसके जिम्मेदार उसके दादा दादी ही होंगे। हर समय कोई ना कोई आ जाता है, मैं तो परेशान हो गई हूँ। मंदाकिनी जी की आंखों में आंसू आ गए। हर वक्त तो वो उर्मिला की मदद करने की ही कोशिश करती थी। दूसरे दिन उन्होंने अपने बेटे दिव्यांश को कहा, बेटा हम दोनों को कुछ समय के लिए काजल के यहाँ छोड़ दो। क्यों माँ? अचानक बस यूं ही मन हो रहा है जाने का। मंदाकिनी जी बात नहीं बढ़ाना चाहती थी। ठीक है माँ, अगर आपका मन है तो ठीक है। काजल मंदाकिनी जी की बेटी थी, उसके भी दो बच्चे थे। उसकी बेटी काव्या भी रुचि के साथ बोर्ड की परीक्षा देने वाली थी। मंदाकिनी जी और माधव जी बेटी के घर आ गए। अच्छा तो बिल्कुल नहीं लग रहा था, लेकिन क्या करते। यहाँ मंदाकिनी जी ने देखा कि पढ़ाई के साथ साथ काव्या अपनी मम्मी का भी काफ़ी हाथ बटाती थी। काजल खुद कहती थी कि बच्चे को हर क्षेत्र में आगे रहना चाहिए, हर चीज़ सीखनी चाहिए। किताबी ज्ञान के साथ साथ प्रैक्टिकल नॉलेज भी ज़रूरी है। और कभी मेरी तबीयत खराब हो जाती है तो काव्या तो पूरा घर संभाल लेती है। दो महीने तक मंदाकिनी जी काजल के घर रह गईं। माधव जी पहले लौट गए थे।
काजल तो उनको आने ही नहीं देना चाह रही थी, लेकिन अब लौटना भी जरूरी था। बच्चों की परीक्षाएं खत्म हो चुकी थी, अब तो वे रात दिन मोबाइल और टीवी में डूबे रहते। खैर अगले महीने उनका रिजल्ट आया। जहां काव्या को छियानवे प्रतिशत नंबर आए थे, वहीं रुचि को चौहत्तर प्रतिशत अंक मिले थे। अब तो उर्मिला को अपनी बेटी के कम नंबर आने पर जितना दुख नहीं था, उतना काव्या के अधिक नंबर आने पर था। वो लगातार रुचि को सुनाए जा रही थी। अब मंदाकिनी जी से रहा नहीं गया। सुनो बहू, पहले ही तुम काफ़ी गलतियां कर चुकी हो, अब मैं और नहीं करने दूंगी। पहली बात तो यह कि अगर रुचि के कम नंबर आए तो इसका मतलब ये नहीं कि ये जीवन में कुछ कर ही नहीं सकेगी। और दूसरी बात, बच्चों पर कभी पढ़ाई को थोपना नहीं चाहिए, हर चीज़ उन्हें प्रेम से सिखाओ। और हाँ, सबसे बड़ी बात कि बच्चों को बड़ों का सम्मान करना सिखाओ, नहीं तो आगे चलकर वो तुम्हारी बात भी नहीं सुनेंगे। किसने कह दिया कि बच्चे पढ़ाई के साथ साथ घर के छोटे मोटे काम नहीं कर सकते? अब तो तुम यह भी नहीं कह सकती कि मेरे चलते रुचि के कम नंबर आए, इसलिए तो मैं चली गई थी। सर झुकाकर खड़ी उर्मिला को अब बात समझ आ गई थी। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।